एचआरटीसी संयुक्त समिति के पदाधिकारियों ने शिमला में पत्रकार वार्ता कर निजी ऑपरेटर द्वारा दिए गए बयान की निंदा की है। बीते दिन निजी ऑपरेटर संघ ने एचआरटीसी के एक अधिकारी के खिलाफ सरकार से तबादले की अपील की, साथ ही प्राइवेट बस ऑपरेटर ने न्यायालय में जाने की धमकी भी दी, जिसको लेकर एचआरटीसी संयुक्त समन्वय समिति के पदाधिकारियों ने चेतावनी देते हुए कहा कि एचआरटीसी के खिलाफ की जा रही बयानबाजी को सहन नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि निजी बस ऑपरेटर हमेशा एचआरटीसी को टारगेट करते हैं। वहीं उन्होंने प्रदेश सरकार से आग्रह करते हुए कहा कि वो निजी बस ऑपरेटर के दबाव में न आए। उन्होंने कहा कि यदि सरकार ने न्यायालय में एचआरटीसी का पक्ष नहीं रखा तो परिवहन कर्मी स्वयं न्यायालय का दरवाजा खटखटाएंगे।
पिछले कल आप सभी के ध्यान में आया होगा, प्रिंट मीडिया में भी आया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी उनका बयान चला है और वो उनका निजी ऑपरेटरों का एक ध्येय बनकर रह गया है कि सब टारगेट एचआरटीसी को करो, क्योंकि एक सरकारी संस्था है, नियमों के मुताबिक चलती है, उसका सारा रिकॉर्ड जो ब्लैक एंड वाइट है, परंतु उनको अपने प्रॉफिट को अर्न करने के लिए एचआरटीसी को टारगेट करने का उद्देश्य एक उनका रहता है, वो हमेशा करते हैं और करते आए हैं। परंतु अब समय आ गया है कि एचआरटीसी का कर्मचारी उनकी इस भ्रामक बयानबाजियों को किसी भी कीमत पर सहन नहीं करेगा और एचआरटीसी की अस्मिता पे अगर कोई सवाल उठाएगा, प्रश्न करेगा, तो हम किसी भी कीमत पे जो है उसको नहीं बख्शेंगे। वो चाहे किसी भी तरह का प्लेटफॉर्म हमको अपनाना पड़े, उसके लिए हम तैयार हैं। बिल्कुल उनका स्वागत है, आए चले न्यायालय में। न्यायालय उन्हीं के लिए नहीं है, न्यायालय में हम भी जा सकते हैं और हम जाएंगे। और यदि अगर कोई हम पे प्रश्न चिन्ह उठाने की कोशिश करेगा, जाएंगे वहाँ भी अपना पक्ष रखेंगे। मामला सर आपने पिछले दिनों भी देखा होगा कि वर्ष 2021 में भी एक मामला आया था। एक हमारे अधिकारी, ईमानदार अधिकारी जो ईमानदारी से अपना कार्य कर रहे थे, उनको उन्होंने सरकार के समक्ष एक ऐसी पिक्चर उनकी पेश की कि ये बहुत गलत काम कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, और उनका एक तबादला कराने की कोशिश की। एचआरटीसी के कर्मचारियों ने अपनी रिजेंटमेंट पेश करते हुए 2 दिन अपना बंद रखा और सरकार से जब वार्ता हुई, सरकार के समक्ष जब असली पिक्चर पेश की गई तो सरकार ने 2 महीने के अंदर अंदर उन अधिकारियों को मुख्य पद पे मुख्यालय में लाया और मुख्यालय में अपनी तैनाती दी और साथ में उनको प्रमोट भी किया गया। एक्चुअली में जिस प्रक्रिया को ये कह रहे हैं उसमें एक जो सेक्शन है उसमें कहते हैं कि जो टेम्परेरी परमिट है ये 4 महीने के लिए दिया जाएगा, परंतु उसमें साथ में क्लैरिफिकेशन भी साथ में ये है कि ये जब तक ये पब्लिक डिमांड आपकी जारी रहेगी तब तक ये परमिट अलाइव रहेगा। और जब ये अभी एक हमारी जो स्टेट की जो पॉलिसी भी है जो पब्लिश होनी है, जो 2017 से माननीय उच्च न्यायालय में पेंडिंग है, और यदि वो पब्लिश हो जाती है तो हमारी जो कहना जितनी भी जो बसें हैं अपने आप उनको जो परमिट जो है अलाइव हो जाएंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।